Namaste Dosto, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे मल्टीबैगर स्टॉक कैसे ढूंढते हैं। मल्टीबैगर स्टॉक वह होता है जो इन्वेस्टर को कई गुना रिटर्न दे जाता है। आपने सुना भी होगा कि कैसे कुछ लोग जो है छोटा इन्वेस्ट से लाखों करोड़ों तक कमा लेते हैं। यही होता है मल्टीबैगर स्टॉक का मैजिक। आपने हाल ही फिलहाल में सुना होगा एक साढ़े तीन रुपया का स्टॉक जो कि लगभग दो पॉइंट छत्तीस लाख रुपया तक ये पहुंच गया। इस स्टॉक का नाम था एलसीड इन्वेस्टमेंट, जो कि ये जो साढ़े तीन रुपया का हाल ही फिलहाल में था, ये स्टॉक जो है दो लाख दो लाख छत्तीस हजार रुपया तक ये पहुंच गया। ये आपको जो है उनतीस अक्टूबर को ये लगभग आपको तीन पॉइंट तीन पॉइंट फिफ्टी थ्री पैसा में ये दिख रहा था और ये लगभग आपको छियासठ लाख बिरानवे हजार पाँच सौ पैंतीस का ये रिटर्न दे चुका है। इसी तरह का जो मल्टी बैगर स्टॉक होता है, इस तरह का स्टॉक को हम कैसे फाइंड करते हैं, इस वीडियो में हम पॉइंट बाय पॉइंट बात करेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी को जानते हैं कि ऐसा स्टॉक हम कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो हमारा फर्स्ट पॉइंट होगा मल्टी बैगर स्टॉक का कॉन्सेप्ट। तो सबसे पहले दोस्तों हम जानेंगे मल्टी बैगर का मतलब क्या होता है। तो मल्टी का मतलब होता है मल्टीप्लाई और बैगर का मतलब होता है यानी वो स्टॉक जो आपको पैसा को कई बार मल्टीप्लाई कर दे। मल्टी बैगर स्टॉक जनरली आपको तीन से पांच सालों में जो कि आपको टू, टू एक्स, फाइव एक्स या, या फिर आपको टेन एक्स तक ग्रोथ कर सकता है मल्टी बैगर स्टॉक। लेकिन जो है इन्हें ढूंढना भी आसान नहीं होता और इसमें जो है रिस्क भी बहुत होता है। तो इसलिए रिसर्च और patience बहुत जरूरी होता है मल्टीबैगर स्टॉक ढूंढने में। तो पॉइंट नंबर हमारा सेकंड हो जाएगा स्ट्रॉन्ग फंडामेंटल पे हमें बहुत ही ज्यादा ध्यान देना चाहिए। आपको जो है ऐसा स्टॉक सेलेक्ट करने में सबसे पहले आपको जो है उनका फंडामेंटल चेक करना है। अगर स्ट्रॉन्ग फंडामेंटल का मतलब होता है कि कंपनी का रेवेन्यू और प्रॉफिट कंसिस्टेंटली ग्रोथ कर रहा है कि नहीं, आपको ये देखना चाहिए। आपको इस सब देखने में आपको जो है यह जो तीन पॉइंट आपको मदद कर सकता है, जो कि रेवेन्यू ग्रोथ। क्या आपको देखना है कि कंपनी में जो रेवेन्यू लगातार बढ़ रहा है कि नहीं। फिर आपको सेकेंड पॉइंट में देखना है कि प्रॉफिट मार्जिन, क्या उनका प्रॉफिट मार्जिन जो है इंडस्ट्रीज एवरेज से बेटर है कि नहीं, आपको ये भी पॉइंट देखना है। फिर आपको थर्ड देखना है कि डेप्ट लेवल जो है कंपनी पे बहुत ज्यादा डेप्ट लेवल नहीं है, आपको लगभग आपको वन परसेंट तक चल सकता है डेप्ट लेवल। तो ये सब पॉइंट को आपको जो है स्ट्रॉन्ग फंडामेंटल में जरूर चेक करना है। मल्टी बैगर स्टॉक ढूंढने के लिए आपको जो है थर्ड पॉइंट देखना है कि इसका फ्यूचर ग्रोथ है कि नहीं, आगे इसका फ्यूचर ग्रोथ में पोटेंशियल है कि नहीं, आपको ये पॉइंट देखना है। आपको जो है इस कंपनी आपको चेक करने के लिए किसी भी कंपनी में आने वाले समय में आपको जो है बहुत डिमांड दिखेगा या नहीं, ये बात आपको भी ध्यान देखना है। जैसे कि आपको रिन्यूएबल एनर्जी जैसे कि हो गया सोलर, विंड एनर्जी, ये सब स्टॉक में आपको आने वाले ग्रोथ में पोटेंशियल देखने के लिए मिल सकता है।
जैसे कि टेक्नोलॉजी में, जैसे कि अभी चल रहा है एआई, मशीन लर्निंग, ये सब में आपको आने वाली ग्रोथ पोटेंशियल दिख रहा है। जैसे कि हेल्थ केयर इनोवेशन में, जैसे बायोटेक कंपनी, इस सब स्टॉक में आपको जो है आने वाले समय में जो कि बहुत सारा future growth potential दिख रहा है। तो इस सब स्टॉक में आपको फाइंड करना है मल्टी बैगर स्टॉक को। Multibagger स्टॉक ढूंढने के लिए हमारा फोर्थ पॉइंट है, आपको जो है प्रमोटर का रिकॉर्ड और मैनेजमेंट का क्वालिटी चेक करना है उस स्टॉक में, जो कि अच्छा प्रमोटर रिकॉर्ड होना चाहिए और उसका मैनेजमेंट अच्छा होना चाहिए। तो इस कंपनी में हमें जो है फ्यूचर जो है ब्राइट देखने के लिए मिलता है। तो इसे हम कैसे चेक कर सकते हैं? आपको जो है आपको सबसे पहले जो है कि प्रमोटर होल्डिंग चेक करना है कि क्या उसमें प्रमोटर का स्टे जो है ज्यादा है कि ज्यादा है कि कम है, आपको ये चेक करना है। उनका कम्युनिटी स्ट्रांग है कि नहीं, आपको ये पॉइंट चेक करना है प्रमोटर होल्डिंग में। सेकेंड पॉइंट है आपको मैनेजमेंट ट्रैक रिकॉर्ड, यानी कि क्या मैनेजमेंट पास्ट में किसी कंपनी से कंट्रोवर्सी तो नहीं चल रहा है, आपको ये भी चेक करना है। क्या वह कंपनी में फ्यूचर ग्रो करने में कैपेबल है कि नहीं, ये भी आपको चेक करना है। तो हमारा मल्टी बैगर स्टॉक ढूंढने के लिए हमारा फिफ्थ पॉइंट है कि स्टॉक का valuation बहुत इंपॉर्टेंट है चेक करना मल्टी बैगर स्टॉक ढूंढते समय। अगर आपने अच्छी कंपनी चुना है लेकिन जो है आपने जो है उसे ओवर प्राइस में खरीद लिया है तो उसमें इन्वेस्ट कर कर आपको प्रॉफिटेबल नहीं हो सकते हैं। जैसे कि आपको valuation चेक करने के लिए आपको कुछ मैट्रिक का चेक करना है, जैसे कि price to earning ratio, price to book, आपको ये भी चेक करना है। ये चेक करने में आपको और एक बात का ध्यान देना है कि आपको जो है अंडर वैल्यू स्टॉक में आपको इन्वेस्ट करना है। तो अब हम बात करेंगे सिक्स पॉइंट जो कि economic moat हो जाएगा, जो कि कंपनी का इकोनॉमिक यानी ऐसा कंपिटेटिव एडवांटेज जो कंपनी का अपना कंपिटेटर से अलग रखता हो, जैसे कि हमारा स्ट्रॉन्ग ब्रांड जैसे कि कोका कोला, एप्पल, और हमारा जैसे लो कॉस्ट प्रोडक्शन जैसे कि हमारा टाटा स्टील, और ऐसे कि पेटेंट टेक्नोलॉजी जैव कंपनी जैसा कि हमारा फार्मास्यूटिकल कंपनी में होता है। इकोनोम-, economic moat के साथ जो है हमारा कंपनी में मल्टी बैगर बनने का जो है प्रॉफिटेबल जो चांस है वो बढ़ जाता है। तो अब हम बात करेंगे हमारा सेवन पॉइंट जो कि हमारा लॉन्ग टर्म पेशेंट के साथ हो जाएगा। Last but not least patience. Multibagger stock जो है ओवरनाइट रिटर्न नहीं देता है, आपको ये बात को ध्यान रखना है। मल्टी बैगर स्टॉक में आपको जो है पेशेंस रखना पड़ेगा, आपको है लॉन्ग टर्म करने, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट आपको उसमें रखना पड़ेगा। यानी जो है जनरली जो है आपको जो है एक दो साल में आपको नहीं बल्कि आपको पाँच से दस साल में आपको रिटर्न देखने के लिए मिल सकता है, जो कि सक्सेसफुल इन्वेस्टर कहते हैं कि आपको जो है अपने स्टॉक को टाइम देना चाहिए ताकि उसका पोटेंशियल ग्रोथ जो है उसका पोटेंशियल ग्रोथ आ चुके और अच्छा खासा आपको पोटेंशियल ग्रोथ मिल सके। इसलिए आपको लॉन्ग टर्म पेशेंस में भी आपको ध्यान देना है।
तो दोस्तों यह कुछ टिप था मल्टीबैगर स्टॉक आइडेंटिफाई करने के लिए। अगर आप सही से रिसर्च और पेशेंस के साथ इन्वेस्ट करते हैं तो आप भी स्टॉक मार्केट में अपना पैसा जो है मल्टीप्लाई कर सकते हैं। और और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और अपना फीडबैक कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।